आप सबको मालूम है कि इंडिया में अभी लॉकडाउन बरकरार है। इस स्थिति में पूरे बैंक ने एक साथ और साथ में आरबीआई का एक गाइडलाइंस चला है, जिसमें आप सब हर एक बैंक को ऑनलाइन अपना बैंकिंग ओपन कर सकते हैं। जैसे कि आप सबको मालूम है, अगर एचडीएफसी अगर बैंक आप सब अगर ओपन करेंगे तो उसका जो बैलेंस इंक्वायरी यानी आप सब उसमें रखेंगे बैलेंस कम से कम दस हज़ार रुपये आप सबको रखना पड़ेगा। जैसे ऑनलाइन बैंकिंग ओपन करेंगे तो उसमें दस हज़ार रुपया रखना जरूरी है। अदर अदरवाइज आप एक्सिस बैंक का अगर ओपन करते हैं ऑनलाइन बैंकिंग तो उसमें भी आप सबको दस हज़ार रुपया रखना ही पड़ेगा। जैसे कि जीरो बैलेंस ओपन करेंगे, लेकिन जो उसका रिक्वायरमेंट जितना रहेगा मिनिमम बैलेंस रखने का, वो बैलेंस आपको रखना ही पड़ेगा, तो जाके आप सब ऑनलाइन बैंकिंग ओपन कर सकते हैं। उसी प्रकार आईसीआईसी का भी एक लॉन्च किया गया है ऑनलाइन बैंकिंग के लिए। अगर आप सब ऑनलाइन बैंकिंग आईसीआईसी का भी अगर ओपन करेंगे तो उसमें है जो मनी का मिनिमम रिक्वायरमेंट कुछ भी नहीं, आप जीरो बैलेंस पे भी रख सकते हैं। लेकिन अगर आप सबको क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड करना है, यानी आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए अगर, तो आप सबको दस हज़ार रुपया या बीस हज़ार रुपया आपको जमा करना पड़ेगा। यानी अगर आप बीस हज़ार रुपया जमा करते हैं ICICI Bank में तो आपको पूरे उन्नीस हज़ार या अठारह हज़ार का लिमिट मिलेगा आपको क्रेडिट कार्ड का, वो आप सब यूज कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा, कभी भी अगर आप आईसीआईसी का ऑनलाइन बैंकिंग ओपन करते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट को लेके, या आपको क्रेडिट कार्ड चाहिए इसके लेके अगर आप फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट ओपन करते हैं तो आपको कम से कम पचास हज़ार रुपया जमा करना चाहिए। पचास हज़ार रुपया अगर जमा करते हैं तो आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आप सबको चालीस हज़ार रुपया का क्रेडिट कार्ड का मिल जाएगा, जो कि आपको अकाउंट में पचास हज़ार रुपया ऐसे ही रखा रहेगा और चालीस हज़ार का आपको क्रेडिट लिमिट मिल जाएगा। इससे क्या बेनिफिट होगा चालीस हज़ार से आपको, अगर आपके पास और दूसरा कोई क्रेडिट कार्ड आता है तो आप सब वो क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट भी अपने क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा बेनिफिट आपको मिलेगा। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, कभी भी अगर आप ऑनलाइन बैंकिंग ओपन करते हैं, चाहे कोई भी बैंक का हो, तो आपसे ज़्यादा से ज़्यादा उसको फिक्स डिपॉजिट ओपन कीजिए और अपना जो क्रेडिट कार्ड है आपको ज़्यादा से ज़्यादा लिमिट मिलेगा। उसी प्रकार एसबीआई का भी ऑनलाइन ओपन हो रहा है तो आप सब एसबीआई ओपन कर सकते हैं। गाइस बता दूं, जब तक आप सबका लॉकडाउन चल रहा है इंडिया में, तब तक आप सब अपना किसी भी BANK account का ऑनलाइन बैंकिंग ओपन कर सकते हैं। यानी आप सबको कौन सा बैंकिंग ओपन करना है ऑनलाइन, आप सब हमको कमेंट करके जरूर बताइएगा, ताकि आप सबको अगर कुछ डाउट हो या कोई इशू हो अकाउंट ओपन करने में, तो आप सब हमको कमेंट करके पूछ सकते हैं कि किस तरीके से हम लोग अपन ये बैंक का ऑनलाइन ओपन कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो आप सब हमसे पूछ सकते हैं। गाइस बता दूं कि आप सबके ये के वाई सी के एक होगा कि यानी हम लोग जो आधार कार्ड से अगर हम लोग के वाई सी करते हैं कोई भी BANK account का, तो एक साल के लिए मान रहता है। यानी ई के वाई सी जो रहता है वैलिडिटी वन ईयर के रहता है। इसके लिए आपको फुल के वाई सी अगर आपको करवाना है तो आप सबको बैंक में विजिट करना ही पड़ेगा। बैंक में जाने के बाद ही आप सब अपना फुल के वाई सी करवा सकते हैं। फुल के वाई सी करने के लिए आप सबको आधार कार्ड और पैन कार्ड होना कंपलसरी है। अगर आपके पास आधार कार्ड और पैन कार्ड है तो आप सब ऑनलाइन भी बैंकिंग ओपन कर सकते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग ओपन होने के लिए आपको जो भी प्रोसेस रहता है आपका इन स्टेट में होगा। मैं बता दूं कि आपके आधार कार्ड से एक मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए।
जो आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर से आप BANK account भी ओपन कर सकते हैं। अगर आप सबको उसमें कुछ डाउट है तो आप सब हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, लेकिन आप सबका जो BANK account है आप सबका इंस्टेंट में आपका BANK account ओपन हो जाएगा। कोई भी बैंक का हो, चाहे SBI Bank का हो, एक्सिस बैंक का हो, या ऑनलाइन आपको कोई भी बैंक अगर आपके दिल में आता है कि हमको ये BANK account चाहिए तो आप सब ऑनलाइन वो BANK account open कर सकते हैं, उसमें कुछ भी डाउट आप सबको नहीं रहेगा। अगर फिर भी आप सबको कुछ इश्यू हो रहा है या कोई और तकलीफ हो रहा है अकाउंट ओपन करने में तो आप सब कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सबको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। जरूर वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।